नमस्कार आप दिख रहे हैं नेक्ष्टने नवाज मैं हूँ आपके साथ सिराज मणिपूर में अनुस्रीची जनजाती के दरजे की मांग को लेकर मैतई और कूकी समुदाये में जारी गती रोध में अब तक 180 लोगों की जान जा चुकी है 23 माई को मैतई और कूकी लोगों के बीच हिंसा भड़की थी जिसके बाद विक्राल रूप धारन कर लिया और आगजनी से लेकर दुशकर्म तक की घटनाएं सामने आई थी मणिपूर हिंसा को लेकर सुप्रीम कोट में सोमबार बीस नवंबर को सुनवाई हुई सुनवाई के दोरान मणिपूर सरकार ने सुप्रीम कोट को बताया कि 3 माई से दुशकर्म और अन्य अपराधि घटनाओं से पीडित महिलाओं को जो है पांच कड़ो रुपे की सहायता राशी दी गई है राजे सरकार ने यह भी बताया कि यह राशी एक समर्पित बैंक एकाउंट में ट्रांसपर की गई है जहां से पीडितों को मदद पहुँचाई गई हाना कि कितनी महिलाओं को अभी तक यह राशी मिली है इसकी सरकार पे कोई जनकारी नहीं है मदपूर हिंसा की पीडित महिलाओं को पांच लाख से दस लाख की शायता राशी दी जा रही है जिन महिलाओं की हिंसा में मौत हो चुकी है यह समूहिक दुशकर्म से पीडित महिलाओं के लिए जो है अब पांच लाख से दस लाख तक की शायता राशी दी गई है वहीं राजे सरकार ने याभी बताया कि हिंसा में घायल महिलाओं के लिए एक लाख से नौ लाख तक रुपे की शायता जो है बैंक एकाउंट में ट्रांसपर की गई है तीन माई को भड़की हिंसा के बाद से अब तक मनिपूर में 180 लोगों की जान जा चुकी है अगस्त में मनिपूर सरकार ने सुप्रीम कोट को बताया था कि केंद्रिय जाच बियो रही यानि सीवियाई महिलाओं के साथ दुशकर्म और छेड़चाड और हत्या के 20 मामलों की जाच कर रहा है राजे सरकार ने बताया कि पीडित महिलाओं को 5 से 10 लाक रुपे तक की शाहता राशी दी गई है सुप्रीम कोट के निर्देश पर राजे सरकार ने पीडितों को साहता राशी देने की या स्कीम शुरू की थी तो बता दे कि मड़ीपूर हिंसा लगतार अब थम नहीं रही है ऐसे में सुप्रीम कोट में सुनवाई के दोरान सरकार ने सफाई दी और महिज ये बताया कि हमने पीडितों को साहता राशी दी लेकिन जिस तरीके से मड़ीपूर में हिंसा होई महिलाओं को नंग घुमाया गया दुशकर्म हुआ और कितने लोगों की जान गई और कितने लोग घायल हुए कितने घर जले कहीं न कहीं सरकार को अब सुप्रीम कोट में जबाब देना पड़ेगा फिलाल इस खबर में इतना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहें नक्ष्ने नावाज के साथ